हमारे इस यूट्यूब चनल में यहां पर नहीं है तो यहां पर हमने दिया वह आया कि A-B बराबर A है तो फिर इसको हम लेते हैं Let X belongs to A-B तो यह हमार पास करेगा X belongs to A but X not belongs to B तो फिर यहां से हमार पास दिया हो X belongs to A but X not belongs to B but हमार पास जो दिया हुआ है हम पहले जो दिया है उसी को हम डिफाइन कर रहे है और साथ में क्या दिया हुआ है A-B बराबर A यानि कि इसका मतलब होगा है कि X belongs to only A ही होगा यहनि Y में कोई element ऐसा होगा ही नहीं common element होगा ही नहीं तो यहां से हम कह सकते हैं जब कोई common element है ही नहीं और साथ ही दिया हुआ फ्रेंस X belongs to A क्योंकि X belongs to A कर रहा है तो यहां से हम कह सकते हैं कि जो element A में है वो B में नहीं है तो जो element A में है और B में नहीं है तो इसका मतलब क्या होगा हमारे पास जो A intersection B जो होगा वो 5 होगा क्योंकि element A में है element A में कोई अगर है तो यह imply कर रहा है वो element B में element is not in B is not in B यहाँ कोई element A में है तो element B में नहीं है तो यहाँ से हम कह सकते हैं A intersection B equal to phi